नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं आपको बताने वाला हूं आज कि Gmail Ko Refresh Kaise Kare. ये बेहद ही ज़रूरी है। मान लीजिए आप जीमेल से कोई काम करते हो, जैसे कि आप उसको नॉर्मली यूज़ करते हो किसी को फ़ाइल भेजने के लिए, रिसीव करने के लिए, ओटीपी मंगाने के लिए, या नॉर्मली भी, अगर आप उसको रिफ़्रेश नहीं करते हो या अपने आप नहीं होता है तो आपके जीमेल पे ओटीपी नहीं आएगा। इस बात का ध्यान रखना है। अब यहाँ पे आपको बार-बार इसे रिफ़्रेश करना पड़ सकता है, या आप एक बार सेटिंग कर देंगे तो ऑटोमेटिक आपका रिफ़्रेश हो जाएगा। मैं आपको मैनुअली भी करके दिखाऊंगा और ऑटोमेटिक वाला तरीका भी बताऊंगा। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जो सेटिंग्स है उसे खोलना है। पहले मैं ऑटोमेटिक बताऊंगा, फिर मैनुअली बताऊंगा। तो सेटिंग खोलिए अपने फ़ोन में, कहाँ पर है देखिए, आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। आपको यहाँ पे नीचे आना है, आपको मिलेगा अकाउंट एंड बैकअप, या आपको मिलेगा अकाउंट एंड सिंक, या आपको मिलेगा अकाउंट। इस पे आना है। आने के बाद आपको मिलेगा मैनेज अकाउंट, या आपके सारे अकाउंट आ जाएंगे। आपको मिलेगा गूगल या गूगल अकाउंट, उस पर टच करें और गूगल अकाउंट पर टच करें। ये मेरा गूगल अकाउंट है, मैं इसको सिलेक्ट करूँगा। आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा, आपको मिलेगा यहाँ पे सिंक अकाउंट, इस पर टच करना है और आपको सब कुछ पे ऑन करके इसे सिंक कर देना है। तीन डॉट पर टच करें और सिंक नाउ कर देना है। इन सबको चालू रखना है, ध्यान रखिएगा। और अब आपका जो जीमेल है ऑटोमेटिक रिफ़्रेश होएगा। पर मान लीजिए आप उसको मैनुअली करना चाहते हो खुद से, तो इसके लिए आपको जीमेल में जाना है। तो अपने फ़ोन में जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप इसके होम पेज पे पहुँच जाओगे। देखिए आपको यहाँ पे तीन लाइन मिलेगी, इस पर टच करके ऑल करें, फिर इसे रिफ़्रेश कर दीजिए, ऊपर से नीचे की तरफ खींचिए। आपको कोई पेज नहीं मिलेगा या तीन डॉट नहीं मिलेंगे। आपको यहाँ अपनी उंगली रखनी है जहाँ पे मेरा माउस का कर्सर है, और इसे पकड़ के नीचे की तरफ खींच देना है और ये रिफ़्रेश हो जाएगा। ऐसे करके करिए आप नीचे की तरफ और ये रिफ़्रेश हो जाएगा। जो भी नए मेल आए होंगे, ओटीपी आए होंगे, आपको मिल जाएंगे। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।